Welcome to KARM&CO Education, strive to excellence.
Hello friends, this is Priya Kashyap, KARM&CO Education में आप सभी का स्वागत है। आज हम डिस्कस करने वाले हैं 14 July 2020 से लिए गए इंपॉर्टेंट MCQs। So guys, video को पूरा देखिएगा और वीडियो अच्छा लगे तो please like, share and channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इसी के साथ आगे बढ़ते हैं, फर्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जो आप लोगों से कल पूछा गया था। क्वेश्चन था, भारत में राष्ट्रीय मछली किसान दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन थे 12 जुलाई, 10 जुलाई, 11 जुलाई या 9 जुलाई। जो इसका करेक्ट आंसर था वो था बी, 10 जुलाई को राष्ट्रीय मछली किसान दिवस मनाया जाता है। एक बार डिटेल्स देख लेते हैं। डिटेल्स हैं, राष्ट्रीय मत्स्य पालन विकास बोर्ड के सहयोग से मत्स्य पालन, पशुपालन और डेयरी विभाग द्वारा मत्स्य विभाग राष्ट्रीय मत्स्य कृषक दिवस 22वां संस्करण जो है 10 जुलाई 2020 को मनाया गया है। जो इस बार मनाया गया है ये 20वां संस्करण है जो 10 जुलाई 2020 को मनाया गया है। इसी के साथ आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व जनसंख्या दिवस डैश पर मनाया जाता है। ऑप्शन है 9 जुलाई, 10 जुलाई, 11 जुलाई या जुलाई का दूसरा शनिवार। जो इसका करेक्ट आंसर है वो है सी, 11 जुलाई को विश्व संख्या दिवस मनाया जाता है। एक बार डिटेल्स देख लेते हैं। डिटेल से वैश्विक जनसंख्या मुद्दों के बारे में जागरूकता को बढ़ाने के लिए 11 जुलाई को हर साल विश्व जनसंख्या दिवस मनाया जाता है। और दिन की जो स्थापना है जो 1987 में संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम की गवर्निंग काउंसिल द्वारा 1987 के दिन में दिन में याद में के थी। It means जो 1987 था वो कार्यक्रम जो है गवर्निंग काउंसिल द्वारा 1987 में याद की गई थी और जब दुनिया का 5 बिलियन आबादी तक पहुंच गई थी। और 2020 जो है विश्व संख्या दिवस की जो थीम है महिलाओं और लड़कियों के स्वास्थ्य और अधिकारों की सुरक्षा है। इस बार की जो थीम ली गई है 2020 की विश्व संख्या दिवस पर वो ली गई है जो महिलाओं और लड़कियों की जो स्वास्थ्य और अधिकारों की जो है सुरक्षा ली गई है। इसी के साथ आगे बढ़ते हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Rewa ultra mega solar power परियोजना की सबसे बड़ी सौर ऊर्जा परियोजना है, यह किस राज्य में है? ऑप्शन है हरियाणा, उत्तराखंड, बिहार या मध्य प्रदेश। और जो इसका करेक्ट आंसर है वो है डी, मध्य प्रदेश। एक बार डिटेल्स देख लेते हैं। डिटेल से प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने 10 जुलाई 2020 को वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से रीवा अल्ट्रा मेगा और जो ऊर्जा परियोजना की राष्ट्र को समर्पित किया है। It means जो इसकी शुरुआत हुई है वो 10 जुलाई 2020 को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से रीवा अल्ट्रा मेगा सौर ऊर्जा परियोजना को जो है राष्ट्र को समर्पित किया है मिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने। और मध्य प्रदेश की जो रीवा में 750 मेगावाट की नई रीवा अल्ट्रा मेगा और ऊर्जा परियोजना स्थापित की गई है और यह एशिया की सबसे बड़ी सौर ऊर्जा परियोजना है। इससे कुल पंद्रह हजार पंद्रह सौ हेक्टेयर क्षेत्र में विकसित किया गया है। जो इसको कम्प्लीटली जो है इसे विकसित किया गया है वो पंद्रह सौ हेक्टेयर में इसे विकसित किया गया है और ये एशिया की सबसे बड़ी सौर ऊर्जा की जो है परियोजना है। इसी के साथ एक बार मैप पे नज़र डाल लेते हैं। मैप में जैसे कि देख पाएंगे यह है मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश देख पाएंगे जो भारत में इस प्रकार से यहाँ पे स्थित है और जो अपना बॉर्डर शेयर करता है राजस्थान, उत्तर जो ये उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र और यहाँ पे देख पाएंगे गुजरात से भी अपना ये बॉर्डर शेयर करता है। और जो ये अपनी इस यहाँ के गवर्नर हैं वो लालजी टंडन हैं और कैपिटल यहाँ की भोपाल है और चीफ मिनिस्टर यहाँ के शिवराज सिंह चौहान जी हैं। इसी के साथ आगे बढ़ते हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय द्वारा कुशल कार्य बल बाजार में मांग आपूर्ति की खाई को पाटने के लिए शुरू किए गए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आधारित मंच का नाम बताइए। ऑप्शन है असीम, सेतु, कुशाल या अपार। जो इसका करेक्ट आंसर है वो है ए, असीम। जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी के जो मंच का नाम है वो है असीम। इसी के साथ एक बार डिटेल्स डिस्कस कर लेते हैं। डिटेल्स है कौशल विकास और उद्यमिता राज्य मंत्री महेंद्र नाथ पांडे ने 10 जुलाई 2020 को स्थायी आजीविका के अवसरों में कुशल लोगों की मदद करने के लिए इस आत्मनिर्भर skill employ empire empire mapping portal को लॉन्च किया गया है। जो पोर्टल लॉन्च किया गया, जो कुशल लोग हैं उनकी मदद करने के लिए, उनको अवसर प्रदान, उनकी आजीविका के लिए अवसरों में जो कुशल लोग हैं उनकी उसमें मदद करने के लिए ये आत्मनिर्भर स्किल एम्प्लॉय एम्प्लॉयर असीम जो मैपिंग, इसकी जो कंप्लीट नेम है असीम का वो इस प्रकार से यहाँ पे दिया गया है, जैसे कि देख पा रहे हैं आत्मनिर्भर स्किल एम्प्लॉय एम्प्लॉयर मैपिंग ये पोर्टल है जिसको शॉर्ट में असीम का नाम दिया गया है। और असीम सूचना प्रवाह को बेहतर बनाने और कुशल कार्य बल बाजार में मांग आपूर्ति की जो खाई है उसे पाटने के लिए, उसे ख़त्म करने के लिए उसकी कृत्रिम बुद्धिमत्ता आधारित एक मंच बनाया गया है। इसी के साथ आगे बढ़ते हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है I R D A I ने महामारी जोखिम पुल बनाने की व्यवहार्यता की जांच के लिए एक नौ सदस्यीय कार्य समूह का गठन किया है। इस कार्य समूह का प्रमुख कौन है? ऑप्शन है हितेश कोटक, सुरेश माथुर, रुचिता गुप्ता या सुशीलेंद्र राव। जो इसका करेक्ट आंसर है वो है बी, सुरेश माथुर जो है इसके मुख्य जो है इस कार्य के प्रमुख रहेंगे। इसी के साथ एक बार डिटेल्स देख लेते हैं।
डिटेल्स है भारतीय बीमा विनियामक और विकास प्राधिकरण I R D A I ने महामारी जोखिम पुल की एक व्यवहार्यता की जांच के लिए नौ सदस्य जो एक कार्य समूह गठन किया है। एक कार्य गठन का जो है समूह की जो है समूह गठन किया गया है जिसमें नौ सदस्य हैं। ओके, और इसमें जो है महामारी जोखिम पुल की एक व्यवहार्यता जांच के लिए नौ सदस्य के एक समूह बनाया गया है और काम करने वाले समूह की जो अध्यक्षता है वो I R D A I के जो कार्यकारी निर्देशक हैं वो मिस्टर सुरेश माथुर हैं, माथुर रहेंगे, जो इसका पूरा कार्यभार जो इसके प्रमुख रहेंगे। और इस जोखिम पुल का जो मुख्य उद्देश्य है, इसका जो जोखिम पुल का जो एक समूह बनाया गया है, इसका जो मुख्य उद्देश्य है वो है जोखिम को संबोधित करना और जो कि कोविड नाइन्टीन महामारी द्वारा ट्रिगर किए गए हैं और साथ ही भविष्य में इसी तरह की संकट को मामले में सुरक्षा प्रदान करना, जो इसका मुख्य उद्देश्य है। जो आने वाले सम, जो संकट हैं आने वाले कभी भी इसी प्रकार के, जैसे कि कोविड नाइन्टीन है उसका जो द्वारा जो ट्रिगर किए गए हैं, जब भविष्य में इस प्रकार का कोई भी संकट आता है उसे सुरक्षा प्रदान करना इसका मुख्य उद्देश्य है। इसी के साथ आगे बढ़ते हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है 2020 एशिया कप क्रिकेट टूर्नामेंट को जून 2021 में आयोजित करने के लिए स्थगित कर दिया गया है। कौन सा देश टूर्नामेंट की मेजबानी करेगा? ऑप्शन है श्रीलंका, पाकिस्तान, इंडोनेशिया या मलेशिया। जो इसका करेक्ट आंसर है वो है ए, श्रीलंका इस टूर्नामेंट की मेजबानी करेगा। इसी के साथ आगे बढ़ते हैं, एक बार डिटेल्स डिस्कस कर लेते हैं। डिटेल्स है एशिया कप क्रिकेट टूर्नामेंट का 2020 संस्करण दो जो जून 2021 तक एशियाई क्रिकेट परिषद द्वारा स्थगित कर दिया गया है, क्योंकि इस क्षेत्र में C O V I D nineteen जो सॉरी यहाँ पे जो है ये है कोविड नाइन्टीन, जैसे कि आप यहाँ पे देख पाएंगे कोविड नाइन्टीन के जो मामले में वृद्धि हो रही है उसके संस्करण की वजह से इसे जो है अभी स्थगित कर दिया गया है। जो क्रिकेट टूर्नामेंट होने वाला है तो 2020 में, जो कि जून 2021 को एशिया क्रिकेट परिषद द्वारा स्थगित कर दिया गया है, क्योंकि कोविड नाइन्टीन के मामलों में जो कि आजकल वृद्धि देखने को काफ़ी मिल रही है, ये उसकी वजह से स्थगित कर दिया गया है। और अब श्रीलंका जो है 2021 में जो है एशिया कप की जो मेज़बानी करेगा, और जबकि पाकिस्तान को 2022 में मेज़बानी का अधिकार मिला है। जो अभी 2021 का मिला है वो दो जो है श्रीलंका को मिला है और 2022 में जो है पाकिस्तान इसकी मेज़बानी करेगा। इसी के साथ आगे बढ़ते हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है मिस्र के विश्व चैंपियन खिलाड़ी रनीम एल वेली ने इनमें से किस खेल में, खेल से अपनी सेवानिवृत्ति की घोषणा की है? ऑप्शन है टेनिस, बैडमिंटन, स्क्वैश या हॉकी। जो इसका करेक्ट करेक्ट आंसर है वो है स्क्वैश, सी इसका करेक्ट आंसर है। इसी के साथ एक बार डिटेल्स डिस्कस कर लेते हैं। डिटेल्स में देख पाएंगे विश्व की जो शीर्ष क्रम की जो महिला स्क्वैश खिलाड़ी हैं मिस्र की रानीम एल वैली ने 9 जुलाई 2020 को अपनी सेवानिवृत्ति की घोषणा कर दी है और 31 वर्षीय किसी भी खेल में दुनिया के नंबर वन बनने वाली पहली अरब महिला भी थी। ये जो हैं जिन्होंने स्थगित कर दिया गया है, यहाँ पे जो इन्होंने सेवानिवृत्त होने की घोषणा कर दी है 9 जुलाई 2020 को, ये 31 वर्षीय किसी भी खेल में दुनिया भर की जो है नंबर वन बनने वाली जो है अरब की पहली महिला भी रह चुकी थी। इसी के साथ आगे बढ़ते हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य ने दूध और उसके उत्पादों की शुद्धता सुनिश्चित करने के लिए प्योर फॉर श्योर नामक सप्ताह का लंबा अभियान शुरू किया है? ऑप्शन है गुजरात, राजस्थान, हरियाणा या मध्य प्रदेश। जो इसका करेक्ट आंसर है वो है बी, राजस्थान इसका करेक्ट आंसर है। इसी के साथ एक बार डिटेल्स देख लेते हैं। डिटेल्स है, राजस्थान राज्य सरकार ने दूध और उसके जो उत्पाद होते हैं उसकी शुद्ध, जो शुद्धता है उसको सुनिश्चित करने के लिए एक सप्ताह का अभियान प्योर फॉर श्योर शुरू किया है और ये अभियान जो है 8 जुलाई दो से स्टार्ट होगा और 14 जुलाई तक, 14 जुलाई 2020 तक ये अभियान चलेगा। और अभियान के तहत जो है संभाग स्तर पर उपलब्ध खाद्य परीक्षण प्रयोगशाला में परीक्षण के लिए दूध और डेयरी उत्पादों के नमूने एकत्र किए जाएंगे। इसी के साथ एक बार मैप पे भी नज़र डाल लेते हैं। मैप में जैसे कि देख पाएंगे राजस्थान आप, और राजस्थान जो स्टैब्लिश किया गया वो 30 मार्च 1949 में किया गया था। जो इसकी कैपिटल है वो है जयपुर। और जो ये अपना बॉर्डर शेयर कर रहा है आप देख पाएंगे यहाँ पर पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और गुजरात से अपना बॉर्डर शेयर करता है। और यहाँ पर देख पाएंगे ये इंटरनेशनल में अपना पाकिस्तान से भी बॉर्डर शेयर करता है, जैसे कि यहाँ पे आप देख पा रहे हैं राजस्थान। और गवर्नर जो हैं इसके कलराज मिश्रा जी हैं और चीफ मिनिस्टर यहाँ के अशोक गहलोत जी हैं। इसी के साथ आगे बढ़ते हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के पहले टेक्नोलॉजी नविद्या एआई प्रौद्योगिकी केंद्र को शुरू करने के लिए किस भारतीय संस्थान ने अमेरिकी प्रौद्योगिकी कंपनी नविद्या के साथ सहयोग किया है? ऑप्शन है IIT Hyderabad, IIT Delhi, IIT Madras या आईआईटी इंदौर। जो इसका करेक्ट आंसर है वो है ए, आईआईटी हैदराबाद। एक बार डिटेल्स डिस्कस कर लेते हैं। डिटेल्स में देख पाएंगे Indian Institute of Technology Hyderabad के ने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और इसके जो कमर्शियल एडॉप्शंस हैं पर रिसर्च में तेज़ी लाने के लिए भारत की पहली A I Nvidia A I technology centre स्थापित करने के लिए अमेरिका की जो मल्टीनेशनल टेक्नोलॉजी कंपनी नविदिया के साथ सहयोग किया है और ये 9 जुलाई 2020 को अत्याधुनिक जो है सुविधा का संचालन शुरू हुआ है। इसका जो 9 जुलाई 2020 से जो अत्याधुनिक इसकी जो सुविधा है उसका जो है संचालन शुरू हो चुका है। इसी के साथ आगे बढ़ते हैं, देखते हैं next question. Next next question है, कोरोना वायरस के कारण हाल ही में निधन हो चुके डॉक्टर सुरेश अमोनकर किस राज्य के पूर्व मंत्री थे? ऑप्शन है कर्नाटक, महाराष्ट्र, गोवा या गुजरात। जो इसका करेक्ट आंसर है वो है सी, गोवा। ये सुरेश अमोनकर जो है गोवा राज्य के जो है पूर्व मंत्री थे। इसी के साथ एक बार डिटेल्स भी डिस्कस कर लेते हैं। डिटेल्स में देख पाएंगे गोवा के जो पूर्व स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर सुशी सुरेश अमोनकर का जो कोविड नाइन्टीन संक्रमण के कारण निधन हो गया है, जो कि 68 इयर्स के थे और उन्होंने 2000 में पहली मनोहर पर्रिकर कैबिनेट में स्वास्थ्य मंत्री के रूप में कार्य किया था। इसी के साथ एक बार डिटेल्स आप मैप में नज़र डाल लेते हैं। मैप में जैसे कि देख पाएंगे ये है गोवा। गोवा को आप देख पाएंगे जो कि यहाँ पर इस प्रकार से भारत में स्थित है। जो इसकी फॉर्मेशन की गई थी स्टेट की वो थर्टी मई नाइनटीन एटी सेवन में की गई थी। जो गवर्नर है यहाँ के सत्यपाल मलिक हैं। चीफ मिनिस्टर यहाँ के जो हैं प्रमोद सावंत हैं। जो कैपिटल है आपको देख पाएंगे पणजी इसकी कैपिटल है जो कि यहाँ पर स्थित है। जो इसकी लार्जेस्ट सिटी है वो है वास्को, जो है वास्को डी गामा इसकी लार्जेस्ट सिटी है। और जो इसमें स्टेट जो टोटल डिस्ट्रिक्ट हैं वो हैं दो, साउथ गोवा और नॉर्थ गोवा इसकी जो है दो डिस्ट्रिक्ट हैं। यहाँ पर देख पाएंगे जो बॉर्डर अपना शेयर कर रहा है गोवा, महाराष्ट्र, कर्नाटका, इन दोनों से ये अपना बॉर्डर शेयर करता है। महाराष्ट्र और कर्नाटका से अपना बॉर्डर शेयर करता है। इसी के साथ आगे बढ़ते हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है डी एन और बेड स्ट्रीट के अनुसार वर्ष 2020 में वैश्विक अर्थव्यवस्था की विकास दर क्या होगी? ऑप्शन है minus six percent, minus three point seven percent, minus four point nine percent, minus five point two percent. और जो इसका करेक्ट आंसर है वो हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे, बिकॉज ये था हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन और इस क्वेश्चन को सभी कमेंट बॉक्स में डिस्कस करेंगे। इसका जो करेक्ट आंसर है वो हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। और ये थे आज के कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज जो कि लिए गए थे 14 जुलाई 2020 से। सो गाइस, वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।